अब लोग आई होप अप लोग अच्छे हैं अभी हम लोग आये हैं लखनों के जू में जो की हजरत गंज के पास पड़ता है तो अभी हम लोग जा रहे हैं टिकल लेने के लिए आपको सारी इंफॉर्मेशन मिल जाए अभी हम लोगों ने टिकल ले लिया है यह टिकेट की वैलू पर परसन एक्टी रूपीस है हम और नितेस दो लोग थे तो हम लोगों ने वन सिक्ष्टी रूपीस चार्ज किया है अगर आप यहां पर कैमरा या अधर डिवाइस लाते हैं वीडियो रिकॉर्डिंग के लिए तो उसका एक्ष्टा रूपीस चार्ज करना पड़ेगा और टिकेट के काउंटर के साइड में आ यहां पर वेटिंग रूम मिल जाएगा अभी हम लोग आपको जू के बाहर का व्यू दिखाते हैं यह गेट है जहां से एंट्री होगी सो गाइस अभी हम लोग आ चुके है यह देखिए चिर्यागर के अंदर एंट्री कर ली है और अगर आप बाहर से चिप्स बगाएरा कुछ भी लेकर आते हैं तो यहां पर उसको यह पैकिंग कर देते हैं पेपर वाले से क्योंकि यहां पर पॉलिथीन लाना अलाउड नहीं है अब देख सकते हैं यहां पर यह पीछे साइड में अगर आप आप जूम एंट्री करेंगे तो आप यहां का व्यू देख सकते हैं यह बाहर का ज्यादा हो चुकी है तो अभी हम आपको यहां का पूरा व्यू दिखाते हैं यहां की यह लोकेशन कित्ती ज्यादा अच्छी है यहां पर आप लोग फोटो ज्यादा इसनेक्स की भी विराइटीज है वो सभी अब हम विजिट करेंगे आपको दिखाएंगे तो दूप काफी ज्यादा है तो हालत थोड़ी सी पत्ली हो सकती है सब्सक्राइटों का वालब हिए यह अगर आप छेन से राइड करना चाते हैं तो आप कर सकते हैं इसका चांश आप स्रेह कार सकते हैं तो कफी ज़्यादा संच लाइफ में फोन ओन हो गया है फिर से एक बड़ दिखाएंगे तो आगे हम लोग इसलिए पेंड की छाय की नीची आ गया थे कि थोड़ा सा फोन ओन हो जाए के अगर आप लोगों को पैदल नहीं ट्रवल करना है तो यह इसका प्लेट्फॉर्म यहँ है ट्रेंड मैं कि यह जू आप लोग इसे ट्रवल कर सकते हैं जो लोग नहीं चल सकते हैं बाकी जूगा तो मज़ा पूरा एक्स्प्लोर करने में पैदल ही आएगा तो गाइस यह है ट्रेन के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन कि यह कब से स्टार्ट हुई अब लोग इसको पढ़ सकते हैं पॉस करें तो गाइस यहां पर है छोटा से टरनत जिसे अभी हम आपको दिखाएंगे ट होता है हुरान टाइब के इसको दिखाए आप लोग यह कितना ध्यान से हमको देख रहा है इसको साथ में जाना है ज़ा है यह भी हेरी है यह यह ये दीकर गाइस यह पर फेल्ट BLK है बहूं है जो और यह बारा सिंगा इसे बोलते हैं यह दिखे इसके बार में यह पर निफार्मस लिए उच्छाया मैं तो साइड सही से दिखाई आपको ना दे और गाइस हमरे पीसे चिंपैंजी जिसे भी हम आपको दिखाते हैं जूम करके थोड़ा सो वह अंदर है पर पंद गया है यह दिखे गाइस दीज में एफ यह सबसे बड़ा पच्ची होता है घर्मी के बिज़ से पानी के पास में है यह ज़िए लोग आचुके हैं तो अभी इदर पर यह पीछे लिखा हुआ है इस साइड में ट्राइगर है तो देखते हैं आगे देखने को मिलता है या नहीं मिलता है तो चलिए चलते हैं उस तरफ अभी हम आ चुके हैं यह पीछे हैं हिमालेयन ब्लैक बियर चलिए आपको दिखाते हैं हम इसको पास से सब्सक्राइब देखिए पीछे टाइगर के सिर्फ पूश और पैर उसके दिख रहे हैं तो उसको देखने के लिए कित्ती ज्यादा भीट इगठ्टा हो गई है और उसको आवास दे रहे हैं सब लोग इस गर्मी काफी ज्यादा थी तो नितियस भाई बताएंगे कैसा एक्सपीरेंस रहा है इनका अब तक का बाकी अभी आगे बहुत कुछ देखना बाकी है ताबर तो धूप थी मतलब मैं तो सज्जेस्ट करूंगा कि आप जाड़ों में आए आप सारी साइट सींग हो देखे तब यह हाल है सब रहे हैं और आप भी घूमनी पावों के पूरा है अब लोगों को दिखाते हैं जीर आफ यह हमारे सामने है अब यह आप इसको देख सकते हैं और यह अपने भाई है काफी टाइम एक्सप्लोर करने के बाद अभी हम लोग काफी ज्यादा है तो अभी हम लोग आए इस हाउस में यहाँ पर आभी हम आपको दिखाएंगे काफी बीरागी किस तरीके से मिल्टी को फोट गया रखा है नहीं है इस विमान के बारे में आप पूरी डिटेल पढ़ सकते हैं वीडियो को पॉस्ट करके यह जो विमान है रूसी विमान था जिसे भारत सरकार को उन्होंने दे दिया था इस पे राठपती ने और प्रधान है उड़ने के लाइक तो बचा नहीं है कि काफी ज़्यदा पुराना है और गाइस अगर आप लोग यहां कैंटीन में पानी का बोतर या कुछ भी परशेस करेंगे तो आपको डबल पैसे देने होते हैं बाकी यह वापस करके हमें 20 रुपीज का रिफेंट कूपन मिल जाएगा क्योंकि यह 40 रुपीज का था तो गाइस अभी हम लोग आपको ट्राइगर दिखाएंगे जिसे आप देखना चाते थे तो गाइस देखिए पर देखिए यह रागाईस हमर पिछे नहीं अंदर थी नो यह रागाईस इसके पेश्व तो घइस फैनली हम लोग को टाइगर देखने को मिल गया है अभी अमstorm के ने के लिए उसके बेदा इसनद इसलिनों इसके लोग आ चुकर हैं लोएंगे के पास तो रहे है तो तो अब आगे सब आगे चलते हैं और दिखते हैं यह यहाँ पर वाइट टाइगर है यह रहा हमारे पीछे टाइगर है यह आगया पास में अब पानी प्योंगे वो पानी नहीं पिएगा लंच का टाइम हो रहा हो रिसके अब अब हमने आपको वाइट टाइगर दिखाया जो कि बहुत ही पास से था और अभी है यह हमारे पीछे क्रोकोडाइल यह जो आपको दिख रहा है अभी हम बैक कैमरे से इसको दिखाते हैं यह रहे क्रोकोडाइल यह देखे गाइस अ और अभी हमारे पीछे हैं यह दरियाई गोड़ा जो कि दिख नहीं रहा है थोड़ा थोड़ा सा ऐसे देख सकते हैं कैमरे से हम आपको दिखाएंगे तो क्लियर आएगा नहीं क्योंकि हो खीचर में रहते हैं तो अगर आप लोग बच्चों के साथ आते हैं पैरन्स हैं त गेटर जो की अभी हम आपको दिखाएंगे यह भी पानी के अंदर है थोड़ा सा निकलते हैं चलिए हम जूमाग करके आपको दिखाते हैं कि यह रहा गाइस ट्राइगर है कि हाराम से ट्याला है अपना लंच करने के बाद कि अभी हम लोगों ने आधे से ज्यादा जू एक्स्प्रोर कर लिया है और ठक भी गये है अभी ज्यादा कर लिया है लग भग सिर्फ इसनेक्स बचे हुए हैं बाकी नितेस भाई का भी यूट्यूब चैनल है जिनके वीडियो का लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में द दिखाते हैं कि अभी हम ने आप लोगों को दिखाया तो अभी अब हम लोग देखते हैं अगर कुछ होगा तो आपको दिखाएंगे नहीं तो अब इस ब्लोग को इंड कर देंगे तो अभी हम लोगों को यहां आए हुए तीन घंटे हो गए हैं अभी हम यहां पर थोड़ा सा रेश्ट कर रहे हैं बाकि नितेश थोड़ी सी वीडियो बना रहे हैं इसके बाद जाते हैं कुछ खाते पीते हैं बट गाइस अगर आप लोग यहां ठीडिया घर लखनू के आना चाहते हैं गर्मियों में तो आप मथी यह तो ज्यादा बैटा रहे हैं कि गर्मी काफी ज्यादा होती है आप लोग परिशान हो जाएंगे इस जीओं को एक दो साल के अंदर इस जगे से उठाके दूसरी जगे सिफ्ट कर देंगे यह हजरत गंज में नहीं रहेगा य अगर आप लोगों को मजाया होगा तो अभी हम लोग जा रहे हैं वापस घर अगर आप लोगों को यह वीडियो पसंद आई तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए वीडियो को लाइक कीजिए और नितेष भाई के चैनल का लिंक नीचे डिस्क्रिप्सिन में आपको मिल झाल